सौ साल की सास।
अरे मम्मी जी, थोड़ा उम्र के हिसाब से काम किया करो। कहीं कुछ हो गया तो लोग बोलेंगे, बहू ने बूढ़ी सास का ध्यान नहीं रखा।
बहू, तुम भी थोड़ा कम और धीरे बोला करो। कहीं चिल्लाते हुए कभी कुछ हो गया तो वही लोग बोलेंगे, सौ साल की सास भली चंगी बैठी है और बहू बेचारी चलती बनी। <laughs>
वैसे मम्मी जी, दादी बिल्कुल ठीक बोल रही हैं।
हैं? क्या ठीक बोल रही है? वो जो कुछ भी बोले वो सास है, पर तुम क्यों बोल रही हो? बहू होकर सास से ज़ुबान लड़ाओगी क्या?
ऐसा बोलते हुए निर्मला को धसका उठ जाता है।
कहा था ना, मत चिल्ला मत चिल्ला, तुझे बिना सास और बहू से जुबान लड़ाए बिना शांति नहीं मिलती।
अरे माँ, दादी की बात सुन लिया करो, तुम्हारे भले के लिए बोलती है ना। अरे कोई भला नहीं, इन्हें बस मुझे परेशान और शो ऑफ़ करने का शौक है। हाँ।
<laughs> चल झूठी।
इस परिवार में तीन पीढ़ी की औरतें रहती है, जिनका हर समय कोई ना कोई अलग ड्रामा चलता ही रहता है, जिससे और किसी का पता नहीं, लेकिन सूरज बहुत परेशान रहता है।
माँ, पियाली और दादी, आप तीनों के पास एक दूसरे को सास बहू वाले ताने देने के अलावा कुछ काम हो या नहीं, पर मेरे पास ज़रूर है। इसीलिए पियाली जरा लंच ले आओ, मुझे ऑफ़िस भी जाना होता है।
इस पर पियाली सूरज को लंच देती है और वो ऑफ़िस चला जाता है, जिसके बाद तीनों एक बार फिर अपनी बातों या कह लो कि नोकझोंक में लग जाती है। इसी में दिन बीत जाता है। रात को सूरज के साथ उसके दोस्त भी खाने पर आते हैं।
पियाली, मेरे कुछ दोस्त आए हैं। सॉरी अचानक प्लान बना तो बता नहीं पाया। तुम जल्दी से डिनर बना दो ना।
अरे वाह रे आलसी माँ की आलसी बेटी, पहले बिना बताए दोस्तों को घर ले आओ, फिर बोलो जल्दी से डिनर बना दो, इतनी जल्दी है तो खुद बना लो।
अरे माता, सब बाद में दिखा देना, अभी खाना बना दो ना प्लीज़।
ऐसा बोल के सूरज दोस्तों के पास जाकर बैठ जाता है और पियाली डिनर की टेंशन में अपनी सास के पास पहुँच जाती है, जो अपने कमरे में आराम कर रही होती है। मम्मी, सूरज अचानक दोस्तों को घर ले आए हैं, क्या करूँ अब? कुछ ऐसा बताओ ना जो जल्दी बन जाए और सर्व करते हुए भी अच्छा लगे।
अरे रेस्टोरेंट से मंगा ले, दोबारा परेशान मत करना, सोने दे मुझे।
इतने में दादी सास भी वहां आ जाती है।
वाह, आलसी का आइडिया भी उसी की तरह बेकार है। कोरोना में बाहर से खाना मंगाएंगे। <laughs> बहू, तुम सो ही जाओ, वही काम अच्छे से कर सकती हो। चल पियाली, मैं बताती हूँ क्या करना है।
इस पर दादी सास पियाली के साथ मिलकर सारे मेहमानों के लिए खाना बनाती है, जिससे उन्हें ज्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती और सबका पेट भी भर जाता है। दादी के इस आइडिया से पियाली और सूरज बहुत इम्प्रेस हो जाते हैं। दादी, क्या यही खाना आपकी इस उम्र में इतना एक्टिव रहने और एंडलेस लाइफ का राज है?
वैसे दादी ने आज तक राज किसी को बताया नहीं। इन्होंने ससुर जी तक को नहीं बताया, तभी तो वो ऊपर पहुंच गए और ये अभी तक यहीं है।
तेरी सास मेरे ऊपर पहुंचने का ही इंतजार कर रही है, पर इस आलसी का ये सपना पूरा नहीं होने वाला।
क्यों जी, अमर होने का वरदान लेकर आई हो क्या?
अमर का पता नहीं, पर लगता है तुझसे लंबा जरूर जी लूंगी।
इससे पहले कि दोनों सास बहू में कोई बहस शुरू होती, पियाली बीच में बोल पड़ती है, ठीक है ठीक है, आप दोनों लड़ क्यों रही हैं? हम तो चाहते हैं कि आप दोनों हमारे साथ हमेशा रहें। पियाली की बातों पर दोनों शांत हो जाते हैं और उनकी लाइफ पहले जैसे चलने लगती है, जहां दादी सुबह जल्दी उठकर कुछ न कुछ काम करते हुए पूरा दिन बिताती है, तो वहीं निर्मला और पियाली लेट उठने से लेकर धीरे धीरे आलस में काम करना और जब मर्जी सो जाने से अपना दिन बिताती हैं। एक दिन निर्मला की सहेली उनके घर आती है।
अरे क्यों रे निर्मला, कैसे चल रही है जिंदगी? सब बढ़िया, बस ये बुढ़िया ऊपर जाए तो ज्यादा अच्छा होगा। अरे ऐसा क्यों बोलती हो, तुम्हें तो उनसे सीखना चाहिए, वो बहुत फुर्तीली हैं। मैं उन्हें रोज मॉर्निंग वॉक करते हुए देखती हूँ और वहीं तुम और तुम्हारी बहू हैं जिन्होंने शायद सुबह का सूरज आज तक देखा ही नहीं होगा।
सहेली की बात सुनते ही निर्मला भड़क कर चिल्लाते हुए पियाली और अपनी सास को वहां बुलाती है, जिनके साथ सूरज भी वहां आ जाता है और ये सब देख सहेली वहां से चली जाती है।
अरे सासू माँ, आपको हमसे क्या दिक्कत है? अब तो मेरी सहेलियां भी आपकी वजह से मुझे ताने देने लगी हैं।
मम्मी जी, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, आप इग्नोर करो ना।
अच्छा वैसे महारानी, वो तुम्हें भी वही सब बोल रही थी।
है? मैंने क्या किया?
अरे किलस क्यों रही हो? अब तो समझो और अपना लाइफस्टाइल सुधारो।
ओ मोरी मैया, अब हमारा लाइफस्टाइल भी खराब हो गया क्या? आपका तो हाई फाई है ना, बस उतना ही ठीक है।
तुम लोग हमेशा पूछते हो ना कि मेरी इस उम्र और अभी भी इतने एक्टिव रहने का राज क्या है, तो वो ये लाइफ स्टाइल ही है जिसे हाई फाई नहीं पर सिंपल कहते हैं।
दादी, आप कहना क्या चाहती हो?
यही कि मैंने अपनी जिंदगी में बहुत किताबें पढ़ी हैं, जिनमें एक किताब से मुझे ये समझ में आया कि हम कितने गलत तरीके से जिंदगी जीते हैं। उसी के बाद मैंने एक अच्छे जीवन के लिए इकिगाई रूल अपनाया, जिसका मकसद तो सिर्फ अच्छा जीवन जीना था। इतना लंबा कैसे जी गई, मुझे खुद अचंभा होता है।
ओह, तो मतलब आप मुझे परेशान नहीं करती थी?
वो तो आप करती हैं। वैसे ये इकिगाई क्या है?
थोड़ी रिसर्च खुद भी कर लो आलसियों, सब मैं ही बता दूं क्या? <laughs>